आज आखिरी दिन है प्रचार का, जिसके लिए बीजेपी ने पूरी ताकत झोंकी है मुंबई और आसपास में। Madhavi Latha को यहाँ पर उतारा है हैदराबाद से, जो एमआईएम के खिलाफ कैंडिडेट हैं, और आज वो प्रचार कर रही हैं पिछले दो तीन दिनों से। हम उनसे सीधे बात करते हैं। मुंबई में क्या लग रहा है? यहाँ पर मुसलमान सब उद्धव ठाकरे को सपोर्ट कर रहे हैं और उनको लग रहा है कि बीजेपी को तो उद्धव ठाकरे हरा पाएंगे, इसलिए उनका सपोर्ट उद्धव ठाकरे को।
मैं उन सारे मुसलमान भाइयों से एक ही दरख्वास्त करती हूँ कि भैया आप उन पार्टियों को मदद मत करिए जो अपने पैर एक नाव से दूसरे नाव पर छलांग मारते हैं, जिनके पास एक स्टैंडर्ड उसूल नहीं है, जो आज कांग्रेस से है, कल किसी और से है, परसों किसी और से है, तरसों किसी और से है, वो आपको क्या न्याय दिला पाएंगे? वो कोई किसी को न्याय दिला नहीं सकेंगे, वो सिर्फ अपने जेब भर पाएंगे बस। अब जो जितना भी यहाँ पर मुंबई में और सारा महाराष्ट्र में जो तरक्की हुआ वो पिछले सिर्फ दो सालों से ही तो हुआ, महायुति और बीजेपी के गठबंधन में तो हुआ है। ये सिर्फ मजहब का ही पॉलिटिक्स चलाएंगे, राजनीति चलाएंगे, इससे फायदा नहीं रहेगी। जो नन्हे मुन्ने बच्चे महाराष्ट्र के आगे बढ़ना है तो उनको भाजपा को और महायुति के गठबंधन को ही वोट डालना चाहिए।
क्या क्या बीजेपी मुसलमानों के खिलाफ है?
बिल्कुल नहीं है। अगर मुसलमान एमआईएम का क्या क्या है?
एमआईएम तो यही कह रही है।
एमआईएम तो गुंडे भी भिजाती है, एमआईएम रिगिंग भी करती है। मैं स्वयं हूँ एक उदाहरण उसके लिए। अब मैं हिंदुओं से भी काम करती हूँ, मैं मुसलमानों से भी काम करती हूँ, सालों से मैंने दोनों से काम किया हुआ है, मैं दलितों से भी काम किया है मैंने। अगर भाजपा मुझे चुन सकती है, मैं हजरत अली जी के जुलूस में भी गई थी मैं, अगर भाजपा मुझे चुन सकती है तो ऐसे से क्या तय नहीं है कि भाजपा हिंदू मुसलमान की एकता के बारे में सोच रही है।
नहीं, लेकिन लगातार संविधान बदलने की बात हो रही है, मुसलमानों के जो आरक्षण को लेकर के जिस तरीके से पीएम का बयान आया, राहुल गांधी का बयान आ रहा है कि कहीं ना कहीं बीजेपी मुसलमानों के खिलाफ बात कर रही है।
भैया पहली बात, राज्यांग जो कॉन्स्टिट्यूशन है कोई नहीं बदल सकता इसको। बाबा साहेब अंबेडकर जी का उसूलों पे चलने वाले ही मोदी भाई हैं। और दूसरी बात, मुसलमानों के आरक्षण, आप आप बताइए क्या मुसलमानों में अगर अगर स्त्री को हमने आरक्षण दिया है तो अगर मुसलमान के लिए हम हम लोग आरक्षण देंगे तो फिर हिंदू स्त्री का क्या है, क्रिश्चियन स्त्री का क्या है, सिख स्त्री का क्या है? जैसे कब दलित के बारे में बात कर, दलित को आरक्षण है, अगर आप मुसलमान को देंगे क्या दलित हिंदू में नहीं है, दलित क्रिश्चियन में नहीं है, दलित सिख में नहीं है? कभी भी आरक्षण मजहब के नाम पे नहीं दिया जाता है, आरक्षण पीछे रह गए से लोगों के लिए दिया जाता है। जैसे कि औरत है, औरत सभी में है, दलित है, दलित हर मजहब में है। आप आर्थिक स्तर पर पीछे है, सो इकोनॉमिकली बैकवर्ड है, वो हर मजहब में है। इसीलिए आरक्षण कभी भी मजहब के नाम से नहीं दिया जाता है, तब अन्याय होगा बाकी के सारे माइनॉरिटीज, क्योंकि इस देश में माइनॉरिटीज कई प्रकार के हैं। जैन माइनॉरिटी है, पारसी माइनॉरिटी है, सिख माइनॉरिटी है, क्रिश्चियन माइनॉरिटी है और मुस्लिम माइनॉरिटी है। तो अगर आप माइनॉरिटी देते जाएँगे, सभी को माइनॉरिटी का रिजर्वेशन देना पड़ेगा, आरक्षण देना पड़ेगा। इसलिए भाजपा देश के साथ है।
एक एक सवाल यह है कि Swati Maliwal जिस तरीके से उन्होंने अपना स्टेटमेंट दिया, मुख्यमंत्री के आवास में जिस तरीके से मारपीट की घटना हुई और मुख्यमंत्री का चुप्पी न तोड़ना, मुख्यमंत्री का मंच पर भाषण देना लेकिन Swati Maliwal के मुद्दे पर बात न करना, इसे कैसे देखते
इसको मैं स्त्री का अपमान की तरह जैसे देखती हूं मैं। इतने पढ़े लिखे केजरीवाल जी से ये उम्मीद नहीं थी कि वो खुद के पार्टी के इतने बड़े एमपी नेता के, के बारे में उन्होंने मदद ना देते हुए, उनका इश्यू के बारे में ना बात करते हुए चुप्पी रहने से ये साफ हो गया है कि वो खुद के बातें नहीं कर पा रहे हैं। अभी उनका कोई और रिमोट चला रहा है जो दिल्ली के लिए सेफ नहीं है, सुरक्षित।
न्याय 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 देने की बात कर रहे हैं लेकिन उनकी पार्टी में खुद का न्याय, स्त्रियों को न्याय नहीं मिल पा रहा लगता है।
वही कह रही हूं ना मैं कि जिनको अभी क्षमता चले गया, जिनमें जिनमें एक स्त्री को न्याय देने की क्षमता चला गया है, जो स्वयं एक एमपी है, वो सामान्य जनता को क्या न्याय दिला पाएँगे? उस प्रकार के व्यक्ति जो मानसिक रूप में इतना हिम्मत नहीं रखते हैं, अभी एक संतुलन नहीं रख पा रहे हैं कि वो एक एमपी कैंडिडेट को इतना बड़ा उनके स्वयं घर में जो हुआ है, अगर उनके लिए ठहर नहीं सकते तो दिल्ली में किसी और के लिए क्या ठहर पाएँगे? अब आम पार्टी, आम जनता पार्टी का नहीं हुआ वो, आम आदमी पार्टी नहीं है वो, खुद का पार्टी हो गया वो।
एक सवाल जो महत्वपूर्ण है कि रायबरेली में सोनिया गांधी का राहुल गांधी के लिए अपील करना, बावन साल में भी क्या राहुल गांधी को अपनी मां का सहारा लेना पड़ रहा है क्या कि जनता के बीच में जाने के लिए, और वो भी उस सीट पर जो कि गांधी नेहरू परिवार से जुड़ी रही आज़ादी के बाद से?
अक्सर हम लोग सु, सुनते हैं कि बच्चों को स्कूल मम्मा छोड़ती है, मम्मा स्कूल से लेके जाकर बच्चों को घर छोड़ती है। अगर उनको कहीं बाहर जाना पड़ता है कि कोई शॉपिंग के लिए जाना पड़ता है, बेचारे को जो काम के लिए जाना पड़ता है, तो बच्चों को ना आजू बाजू के घर में या पहचाने के घर में छोड़ के जाते हैं। सोनिया जी ये है तो मेरे हिसाब से लगता है सोनिया जी एड्रेस भूल गई है। उनको टूरिनो यानी कि इटली में नानी का घर है, वहाँ छोड़कर नानी से या किसी बड़े उनसे ये बात कहना चाहिए, यहाँ पर नहीं।
एक आखिरी सवाल है कि जो अब लगातार पॉलिटिकल टूरिज्म चल रहा है राहुल गांधी का, पहले अमेठी, अमेठी से वायनाड, वायनाड से फिर रायबरेली, इसको कैसे देख, क्या उनको लग रहा है कि जिस जगह वो एक बार सांसद बन गए दोबारा वहां की जनता उनको नहीं चुनेगी?
नहीं नहीं, उनको डर लग गया कि वो कहीं पे भी जीत नहीं पाएंगे, तो इस डर से उनको पता नहीं चल रहा है कि उनका सीट कहाँ है, कहाँ के लोग उनके मदद करेंगे। तो मदद तो इनको कहीं नहीं मिलने वाला है। बेचारे को अभी रिटायर हो जाना चाहिए, जल्दी रिटायर हो जाएंगे तो शादी ब्याह कर लेके सेटल तो हो जाएंगे बेचारे। इसके, इसके वजह से पूरे पॉलिटिक्स में इसके वजह से कहीं का ना रहे, किसी प्रकार का सुख नहीं मिला उनको, ना राजनीति का ना शादी ब्याह का। तो उनका मम्मा का मदद चाहिए उनको इस विषय पर, किसी को सौंपने के विषय पे नहीं।
बिल्कुल, जिस तरीके से माधवी लता कह रही हैं कि राहुल गांधी लगातार इस पूरे मुद्दे पर राहुल गांधी जिस तरीके से कर रहे हैं वो कहीं ना कहीं लगता है कि उन्हें अपनी मां की मदद लेनी पड़ रही है। वीडियो जर्नलिस्ट घनश्याम के साथ अभिषेक पांडे, Bharat Express, मुंबई।